नमस्कार दोस्तों मैं योगेश आप जब का स्वागत करा हूं मेरी चनल हेलो साहित मैं दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इंगलिश लिट्रेचर के युनिवर्सिटी वेट्स तो आज हम देखेंगे युनिवर्सिटी वेट्स के जो ड्रामेटिस्ट है उसके एमसी के उस्तों शुरू करते हैं पहला क्वेशन है एंडी मियन इस फैमस प्ले आप अप्शन है आपके पास थामस केट बी थामस नैश सी बैं जॉंसन डी जॉन लेली तो राइट आंसर है आपका डी जॉन लेली क्वेशन नमबर टू हुई इस द्रामेटिस्ट लॉन पर इस म्यूजिकल अबिलिटी तो आपके पास दिये गए है ए थामस केट बी थामस नैश सी जॉर्ज पील डी जॉन लेली तो राइट आंसर होगा आपके पास सी ज क्रिश्टोपर मालो है एपिक फूचर अप्शन है आपके पास ए डॉक्टर पॉस्टस भी तजी आप मैल्टा सी टेंबू लेंडी हिरो अन लेंडर राइट आंसर है आपका सी टेंबू लेंड उपर के दिये सभी प्ले डॉक्टर क्रिश्टोपर मालो के है क्वेशन सी दे एरेंजमेंट आप पैरीश दी दे ओल वाइफ स्टेल तो राइट आंसर है दी दे ओल वाइफ स्टेल्स क्वेशन नमबर फाइव विच अप द फॉलोईंग इस नॉट रिवेंच ट्रेजडी तो नीचे में से रिवेंच ट्रेजडी कॉन सी नहीं है ऐसा पूचा ग आपको रिवेंच ट्रेजडी नॉट पूचा गया है तो आपका राइट आंसर होगा ए डॉक्टर फॉस्टर्स क्वेशन नमबर शीक्स अप्रिश्टोपर मालोस डॉक्टर फॉस्टर्स ऑप्शन है आपके पास ए फ्रेंच नेरेटिव बी स्पैनिश नेरेटिव सी जर् तो राइट आंसर है सी जर्मन नेरेटिव जो डॉक्टर फॉस्टर्स का केरेक्टर बताएगा है तो उन्होंने स्टडी की है जर्मनिक युनिवर्सिटी विटनबर युनिवर्सिटी में क्वेशन नंबर सेवन हुम अमंग दो फॉलोइंग इस इंक्लूड़ेटि इन युनिवर्सिटी विट्स बट इट नॉट स्टडी एट युनिवर्सिटी तो अप्शन है आपके पास ए थॉमस कीड बी जॉन लीली सी जॉर्ज पील डी रॉबर्ट ग्रीन तो राइट एं होने के बाद भी उनिवर्सिटी विट्स में काउंट नहीं होते यह याद रखिएगा क्वेशन नुमबर एट थॉमस कीड्स स्पैनिश ट्रेजरी वर्ड इंफ्लिएंस पाइप्शन है आपके पास ए और एस बी सेनेका सी ओवीट डी एरिस्टोफेनिस तो राइट आंसर ने लिखी है क्वेशन नुमबर नाइन वीच वन आप देम इस नॉट फ्रॉम दे युनिवर्सिटी विट्स तो साथ मेंबर है युनिवर्सिटी विट्स के आपको याद रखना है थॉमस कीड थॉमस नेश्ट थॉमस नॉर्थ और थॉमस लोज तो इसमें से थॉमस नॉ the term university wheats was not used in their lifetime but was coined by option आपके पास A. Christopher Mala B. Dr. Johnson C. George Sandsbury D. Atkins the right answer होगा आपका c. George Sandsbury जिनो ने university wheats coins of the coin किया था Question No. 11. The place of the university wits and certain common futures treatment was heroic and themes were tragic. This is the remark made by Options है आपके पास A. Dr. Johnson, B. Edward Albert, C. George Sandsbury, D. Atkins. The right answer है आपका B. Edward Albert, जिनोने अब हिस्ट्री अप इंग्लिस लिट्रेचर में University Wits के लिए एक comment की थी. Question No. 12. In the beginning of Dr. Poster's, the chorus compares him with तो option है आपके पास Icarus Father, B. Wagner, C. Martin Luther, D. Icarus. तो right answer है आपका D. Icarus जो एक Greek mythological character है जिसमें वो वैक्षन विंग जो उसके फादर ने बना के दे थी और उनको बोला था कि आपको सुर्या के पास जाना नहीं है. तो Icarus है वो अपने फादर की बात नहीं मानता और वैक्षन विंग से हवा में उड़ने का कोशिश करता है और सन के पास जाता है. तो उसकी जो वैक्षन विंग से है वो तूट जाती है और वो मर जाता है. तो यह क्वेशन है उसमें जो पर्टिक्लरली एपिग्राप में है जिसमें कॉरस है उन्होंने आइकेरस की जो मिथोलोजिकल क्यरेक्टर है उसका रेप्रेंस डॉक्टर पॉस्टरस में क्रिश्टोवर मालो ने दिया है. क्वेशन नमबर थर्टिन वो इस दे राइटर आप यॉर हमलेट ऑप्शन है आपके पास ए बिलियम सेक्सपियर बी टॉम स्टॉपार्ट सी थॉमस कीड डी वल्टर रेले तो राइट आंसर है सी थॉमस कीड ऐसा माना जैता है कि हमलेट जो है सेक्सपियर का इन्होंने इ क्वेशन नेट की एक्जाम में पूछा गया है क्वेशन नमबर फिप्टीन हो वाज दे सेंट्रल सन अमोंग यॉनिवर्सेटी वीर्स ए भी इंपोर्टेंट क्वेशन है आपके पास ए थामस कीड बी जॉर्च पील सी क्रिश्टोफर मालो डी रोबर्ट क्रीन तो सेंट्रल सन कहा गया है यॉनिवर्सेटी वीर्स क्या है क्वेशन नमबर 16 डॉक्टर फॉस्टर्स टॉक्स अबाउट हो मेनी डेडली सीन्स तो अप्शन है आपके पास फाइव बी थ्री सी सेवन दी तेन तो राइट आंसर है सी सेवन Q17. Who is the writer of pendo stole? option है आपके पास A. John Lee Lee B. Robert green C. Thomas kid D. Thomas lodge तो राइट अंसर होगा आपका B. Robert green Q18. There is an abstract crow beautified with our feathers who made this statement about william Shakespeare तो option है आपके पास A. Ben Johnson, B. Thomas Kidd, C. Robert Greene, D. Pryde तो right answer होगा आपका C. Robert Greene तो एक comment जो है Shakespeare के लिए की थी Robert Greene ने 1591 में और जिसमों Shakespeare को criticize किया गया था question number 19, what was the nickname given to the group of University Wits by Ben Johnson option है आपके पास The Learned Crew, B. The Literal Alliance, C. The Vice Scholar, D. The Poetic Master तो right answer है आपका A. The Learned Crew तो University Wits उनको Ben Johnson ने The Learned क्यों कहा था कई बार उनको Oxbridge Scholar है वो भी कहा जाता है तो यह ध्यान में रखिएगा question number 20, who was the university Wits known for his work as a prose writer, pamphletier and play writer and wrote work like Piers Penny Lash option है आपके पास A. Thomas Nash, B. Thomas Kate, C. Thomas Lodge, D. George Bill तो right answer होगा A. Thomas Nash, तो Thomas Nash का एक work है The Unfortunate Traveller और उसका कही बार ऐसा भी बोला जाता है तो इसे हम first novel consider कर सकते है English literature में जो पिकारस्क्यू novel है और यह क्वेशन है नेट की एक्जाम में पूछा गया है तो यह सब जो contribution drama के साथ poetry में और मैंने जैसे बताएगी Thomas Nash ने इसने प्रोज में भी अपना contribution दिया है तो यह Oxford scholar है या university reads है जो अपना जो प्रदायान दिया है इस पे हम दुबारा को जो है mcq की सीरीज में बात करेंगे जिसमें हम दॉक्टर पॉस्टर जो पले है वह सबसे important है और या हम बूल सकते क्रिष्टोफर माल्लो जो है इस ग्रूप के important राइटर है तो उन पर हम अडेक से वीडियो देखेंगे